नमस्कार, जय हिंद। यदि आपने SSC GD की परीक्षा 2023 में दी है तो आपके लिए एक बड़ी खबर आई है। SSC GD के तरफ से एक नया निर्देश जारी किया गया है और वीडियो के लास्ट में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ सभी छात्रों के दो दो मार्क्स बढ़ने वाले हैं, कैसे बढ़ेंगे सारा कुछ वीडियो में है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। देखिए, सुबह ही आंसर की जारी हो चुकी है और हो सकता है आप लोगों ने डाउनलोड भी कर लिया होगा। यदि डाउनलोड नहीं किया होगा तो अभी आकर यहाँ से कर लीजिए लॉगिन होकर के। अब चलते हैं मेन पॉइंट पर, क्या निर्देश आया है। SSC GD का आंसर की यहाँ पर जारी तो हो चुका है, उसके बाद आ, नया निर्देश ये है कि आपको सिर्फ एक सप्ताह का समय दिया गया है, यानी सात दिन का। आज अठारह लगभग पच्चीस तारीख के अंदर आपको किसी भी प्रश्न पर ऑब्जेक्शन है या आपत्ति दर्ज करना है तो पाँच दिन का आपको सात दिन का यहाँ पर समय मिला है। पच्चीस तारीख से पहले आप लोग ऑब्जेक्शन कर लीजिए, उसके बाद फाइनल आंसर की जारी होगा। अब यहाँ पर छात्रों के जो दो दो नंबर बढ़ने वाले हैं उस पर बात कर लेते हैं। देखिए, यदि किसी प्रश्न पर कोई छात्र आपत्ति करता है, जैसा कि एक प्रश्न के लिए सौ रुपये चार्ज है, तो कोई छात्र यदि आपत्ति करता है, वह क्वेश्चन जो है वाकई में मानता है एसएससी कि हाँ यह हमने गलती की है, तो उस पर तो उस छात्र को दो नंबर मिलेंगे। साथ में सभी छात्र जितनों जिन्होंने एग्जाम दिया है उन सभी को यहाँ पर मार्क्स मिलने वाले हैं। और इस परीक्षा में लगभग आ, हर शिफ्ट में दो या तीन क्वेश्चन ऐसे आए हैं तो जिस पर ऑब्जेक्शन आएगा और छात्रों को यहाँ पर मार्क्स मिलने वाले हैं। दो चार नंबर सभी को एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो आपके अनुमान से यहाँ पर चार नंबर आपके बढ़ेंगे तो पास होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो यदि आप इसी प्रकार के वीडियो देखना पसंद करते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।